हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका फार्मासिस्ट दानिश और आज हम बात करेंगे naproxen और domperidone कॉम्बिनेशन की टैबलेट्स के बारे में। फ्रेंड्स, naproxen और domperidone कॉम्बिनेशन को migraine के दर्द को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। आज हम इसके यूजेस, इसकी अवेलेबल स्ट्रेंथ, इसके कुछ फेमस, कुछ पॉपुलर brands, किस तरह से वर्क करती है, इसकी डोज क्या होती है, इसको यूज़ करने से क्या क्या side effects हो सकते हैं, इसको यूज़ करते समय हमें किन किन बातों की सावधानियाँ रखनी चाहिए और इसकी drug interactions के बारे में बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें naproxen और domperidone कॉम्बिनेशन के यूजेस के बारे में, तो इसको migraine के दर्द और migraine के दर्द के कारण होने वाली उल्टी और मतली को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, migraine का जो दर्द होता है ये एक न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है। इसको सामान्य भाषा में आधी सीसी का दर्द भी बोलते हैं, क्योंकि ये सिर के आधे हिस्से में होता है, या तो लेफ़्ट साइड में होता है या राइट साइड में होता है। और जिस भी साइड में ये दर्द होता है उस साइड की आंख में भी काफ़ी तेज़ दर्द होता है। और जब migraine का दर्द होता है तो पेशेंट को तेज़ आवाज़ से और रोशनी से काफ़ी परेशानी होती है, पेशेंट काफ़ी चिड़चिड़ा हो जाता है और सामान्यतः ये दर्द कुछ घंटों से लेकर दो या तीन दिन तक भी रहता है। तो migraine के दर्द को ठीक करने के लिए naproxen और domperidone कॉम्बिनेशन को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये काफ़ी इफ़ेक्टिव medicine भी है। और migraine के दर्द के अलावा इस कॉम्बिनेशन को रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस और गाउट जैसे जो जोड़ों के डिसऑर्डर्स होते हैं उनमें दर्द को और सूजन को कम करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। अब बात करें इस कॉम्बिनेशन की अवेलेबल स्ट्रेंथ की, तो इसकी दो स्ट्रेंथ आती हैं। जो पहली स्ट्रेंथ होती है उसमें naproxen ढाई सौ एम जी और domperidone दस एम जी होता है। जो इसकी दूसरी स्ट्रेंथ आती है उसमें naproxen पाँच सौ एम जी और domperidone दस एम जी होता है। तो मार्केट में इसकी ये दो स्ट्रेंथ अवेलेबल हैं। अब बात करें इसके कुछ फेमस, कुछ पॉपुलर brands की, तो ये nexdom के नाम से आता है जो कि सन फार्मा कंपनी का ब्रांड है। नेप्रोसिन डी के नाम से आता है जो कि आरपीजी लाइफ साइंस का ब्रांड है। कोमिंग के नाम से आता है जो कि सीगुल कंपनी का ब्रांड है। और नेप्रा डी के नाम से भी आता है जो कि इंटास कंपनी का ब्रांड है। अब बात करें naproxen और domperidone के mode of action की, यानी कि ये किस तरह से वर्क करता है। तो इसमें जो naproxen medicine होती है ये एक non steroidal anti-inflammatory medicine होती है। ये prostaglandins के सिंथेसिस को इनहिबिट करती है। ये prostaglandins शरीर में बुखार, दर्द और सूजन के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जब prostaglandins के सिंथेसिस को naproxen इनहिबिट कर देती है तो दर्द में और सूजन में आराम मिलता है। इसके अलावा जो domperidone medicine होती है ये एक prokinetic और एंटीमेटिक medicine होती है। ये पेट और आंतों की चाल, जिसको कि पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बोलते हैं, ये उसको रेगुलेट करती है। इसके अलावा ये एक एंटीमेटिक medicine भी होती है। ये ब्रेन में जो chemoreceptor trigger zone होता है, जिसको सी टी जेड बोलते हैं, जो कि उल्टी को और मतली को नियंत्रित करता है, ये वहाँ पर डोपामीन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करती है, जिससे कि उल्टी में और मतली में आराम मिलता है।
अब बात करें इसकी dosage की, यानी कि इसकी क्या क्या डोज होती है, तो इसका जो 250 mg का कम्बिनेशन आता है, जिसमें कि naproxen 250 mg और domperidone 10 mg medicine होती है, उसकी एक टैबलेट को दिन में दो बार सुबह शाम या ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर दिन में तीन बार भी दे सकते हैं, यानी कि सुबह दोपहर शाम। इसका जो 500 mg का कम्बिनेशन आता है, जिसमें 500 mg naproxen और 10 mg domperidone होती है, उसकी एक टैबलेट को दिन में एक बार या ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर दिन में दो बार भी दे सकते हैं। क्योंकि naproxen medicine से गैस्ट्रिक इरिटेशन किसी किसी पेशेंट को हो जाती है, तो इस medicine को हमेशा खाना खाने के बाद एक गिलास पानी से ही दिया जाता है। अब बात करें इस कम्बिनेशन को यूज़ करने से क्या क्या side effects हो सकते हैं, तो इसको यूज़ करने से कुछ side effects भी आ जाते हैं, जैसे कि ब्लड विज़न यानी कि आंखों के सामने धुंधलापन आना, चक्कर घुमेर का होना, पेट में दर्द का होना, डायरिया का होना, मुंह में खुश्की का आना, हेडेक का होना या कोई भी एलर्जिक रिएक्शन का होना। अगर naproxen और domperidone combination को यूज़ करने के बाद आपको इस तरह के side effects आ रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से या अपने फार्मेसी से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। अब बात करें naproxen और domperidone combination को यूज़ करते समय हमें किन किन बातों की सावधानी रखनी चाहिए। तो सबसे पहले तो यह है कि अगर कोई एलर्जिक है naproxen medicine को लेकर या domperidone medicine को लेकर, तो उस कंडीशन में ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड medicine होती है। इसको अल्कोहल के साथ भी अवॉइड किया जाता है। जिन लोगों को naproxen और domperidone combination use करने के बाद या तो आंखों के सामने अगर धुंधलापन आ रहा है या चक्कर घूमे आ रहे हैं, तो ऐसे लोगों को कोई भी मोटर व्हीकल या कोई भी मशीन ऑपरेट ना करने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा ये प्रेगनेंसी और लैक्टेशन में भी कॉन्ट्राइंडिकेटेड medicine होती है। इसके अलावा अस्थमा में या जिन लोगों को पिट्यूटरी ग्लैंड का ट्यूमर होता है, जिन लोगों को कोई हार्ट डिजीज़ होती है, इसके अलावा पेप्टिक और ड्यूडेनल अल्सर्स यानी कि पेट और आंतों के छालों में, या जिन लोगों को आंतों से संबंधित कोई ब्लॉकेज की समस्या या आंतों में कोई ब्लीडिंग होती है, तो इन सब कंडीशन में ये कम्बिनेशन कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। इसके अलावा जिन लोगों को लीवर की, किडनी की या जिन लोगों को डायबिटीज़ होती है या जिन लोगों को कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर होता है, ऐसे लोगों को naproxen domperidone combination को डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा बुज़ुर्ग लोगों में जनरली जिनकी एज साठ साल से ऊपर होती है, ऐसे लोगों में इस कम्बिनेशन को precautions के साथ और डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही यूज़ करना चाहिए। तो naproxen और domperidone combination को यूज़ करते समय हमें इन बातों की सावधानी रखनी चाहिए। अब बात करें इस कम्बिनेशन की ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में, तो ये कम्बिनेशन कुछ medicine से इंटरेक्ट भी करता है, जैसे कि हालोपेरिडोल, सीटालोप्राम, फेनिटोइन, लिथियम, इसके अलावा मीथोट्रेक्सेट, एमियोडेरोन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, इसके अलावा कैंडिसार्टन, लोसार्टन, रेमिप्रिल, फ्रूसीमाइड और डिल्टियाज़म। इस तरह की medicine से ये कम्बिनेशन इंटरेक्ट करता है। तो अगर आप इसमें से कोई भी medicine यूज़ कर रहे हैं तो उसके बारे में आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल creative healthcare को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.